मम्मी मम्मी ये क्या है?
ये पानी है।
ये पानी है, पर ये तो काला है। पानी काला तो नहीं होता है।
नहीं, ये पानी ही है।
ओ, पर मम्मी ये तो हंड्रेड रुपीज का फाइव हंड्रेड एम एल है।
हाँ, लेकिन ये पानी है।
वाह, ये तो लगता है नए टाइप का पानी है। ये पीने में कैसा लगता है? हमको इसको जल्दी से पीना है।
अच्छा चलो तुमको इसके बारे में बताते हैं और तुमको पिलाते हैं ये कैसा है। तो चलिए, इसी बहाने मेरी एक और वीडियो आपके सामने आ रही है और वो है black water, यानी कि kala pani का। तो इसको खोलते हैं, निकालते हैं इसको ग्लास में, और ये सच में black water है, वो प्यूरिफाइड होता है, ये ये एल्कलाइन होता है, इसको स्पेशल तरीके से साफ किया जाता है। ये जो है पानी वो नॉर्मल पानी से महंगा, बल्कि बहुत महंगा होता है। जैसा कि अभी मेरे बेटे ने बताया कि ये पाँच सौ एम एल का बॉटल है और ये सौ रुपए का है। तो आप देख सकते हैं, पी के आपको दिखाते हैं इसका टेस्ट कैसा है, क्योंकि हमने भी इसको पहली बार मंगाया है। तो पीते हैं और देखते हैं। हम्म अच्छा है, मतलब दिखने में ये काला है लेकिन इसका टेस्ट बहुत अच्छा है। तो सौ रुपए लगे हैं तो अच्छा तो होगा ही, लेकिन जैसे मतलब इसमें कोई एकदम पानी जैसा भी टेस्ट। black water को alkaline water भी कहते हैं। ये शरीर में इलेक्ट्रोलाइट की सप्लाई बढ़ा देता है, शरीर के वजन को मेंटेन रखने में मदद करता है। जो black water बनाने वाली कंपनियां हैं उनका कहना है कि इसमें सत्तर से ज़्यादा मिनरल्स होता है, जिससे शरीर को बहुत फायदा होता है। इससे पाचन ठीक होता है, एसिडिटी कम होता है और इम्यूनिटी भी बढ़ती है। आर ओ और फिल्टर का पानी जो होता है उसमें पी एच लेवल कम होता है। तो पी एच लेवल कम होने की वजह से, मिनरल्स कम होने की वजह से जो आर ओ का पानी हम लोग पीते हैं तो उससे बीमार भी हो सकते हैं। तो इस पानी के साथ ऐसा नहीं है। तो आप देख सकते हैं कि इसका जो पी एच है वो आठ से भी ज़्यादा है।
इसमें लिखा हुआ भी है जैसे कि इसमें मैग्नीशियम, कैल्शियम, सोडियम है, तो आप भी इसको मंगा के टेस्ट कर सकते हैं। मुझे तो अच्छा लगा। और कैसा लग रहा है आपको देख के कि मैंने ये पानी पिया तो क्या मेरी स्किन जो है वो निखरी हुई लग रही है या क्या लग रहा है? तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.